गूड आफ्रनून कैसे हैं आप सभी लोग उम्मीद हैं आप सतारे लोग बहुत ही अच्छी होंगे बहुत अच्छी लोकेशन है आज मैं पार्क में बैठा हूँ दुपैर में दरसल जैसे कि आप सभी को पता है कि कल की डेट में जो यहां के सेख हैं उनकी डेथ हो गई थी कि medicals related कुछ ऐसे बाई हैं जो medicals related सवाल करते हैं बहुत ही informative वीडियो है काफी लोगों का सवाल था कि दुबई में जो medical होता है उसमें क्या-क्या टेस्ट होता है ठीक है और काफी जादा लोग परिशान भी थे कोई अपनी बीमारी का नाम बताता है कोई कहता है कि मुझे ये problems है, कोई करता है मेरे blood में infection है, कोई करता है मेरे chest में दाग है तो यह सारी चिज़े लोग मेरे से सवाल करते हैं जो कि आज मैं इसके उत्तर आप लोगों को देने वाला हूँ सबसे बला मैं आपको पार्क दिखा दूँ यह मैं पार्क में बैठा हूँ पीछे बच्चे कहेल रहे हैं ठीक है काफी अच्छा व्यू है पीछे का पीछे ही हमारा घर है यह जिस फ्लैट में हम रहते हैं अगर हम पूरत गल्फ की बात करें ना पूरी गल्फ कर देखोगी तो दुबई से इजी मेडिकल कहीं का भी नहीं है ठीक है पहले जब मैं आया था 2017 में आपको अपनी बात बताओं तो मेरा गमका कटा हुआ था मैंने गमका करवाया था और गमका लखनू में करवाया था वह यहां पर गमका कटता मुझे याद नहीं साथ पत्रकारपुरह में था साथ कहा था मुझे याद नहीं है मैं मौर्णिंग में गया था वहां पर एक एड्रेस था उस एड्रेस पर मैं गया था निसाद गन्ज में था साथ फिर वहां से मुझे एक मेडिकल का एड्रेस मिला था गंगा करने के बाद आपको उस मेडिकल में जाना उस मेडिकल में जाकर मैंने टेस्ट कर वा लिया था तो सारी ठीक गए थी उस समय employment visa पर कटा था तरहसल मेरा जो विजा था वो यहां से employment visa डाट इंडिया गया हो जिसके मेरा गंगा कटा था फिर मुझे दो महिने का विजा दिल्ली में लाके जाकर लगवाना पड़ा था काफी लंबा प्रोसेस था तो इसलिए जब मैं यहां पर आया तो मैं सब को सजिस्ट करता था कि भाई कोई भी employment visa यहां से ना लो क्योंकि इंडिया में अगर आप फेल हो जाते हैं तो फिर थोड़ी सी दिक्कत आती है आपको आने में विजिट visa पर आओ विजिट visa पर आने के बाद आप जब यहां पर आपको जॉब मिल जाएगी आपका visa लगने वाला होगा तब आपका medical होगा और medical में इतना easy होता है ना सिर्फ और सिर् है कि कैसे कैसे लोग आपके काम करते हाँ जब आपको कोई बड़ी बीमारी होगी like cancer हो गया blood cancer हो ठीक है सीने में जैसे से कोई hole बगएरा सुराग बगएरा होता है उसमें अगर को infection है कोई दाग है अंदर तब आपको problems आती है छोटी मूटी problems का इतना पता नहीं चाता और को यहाँ पर उतना ध्यान मी नहीं देते उनको चाहिए काम करने वाला बनना अगर आप काम करने वालो हो तो आप कर सकते हो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है जो लोग भी वीडियो देख रहे हैं जिन लोगों को भी यह doubt है कि यार पता नहीं मैं दुबई जाओं फेल हो जाओं अपास हो ज NurWhat कहीं कभी आप प्लान कर रहे हैं तो कहीं कगर प्लान कर रहे हैं तो सब से एजी और सबसे शरल और सबसे बढ़िया जो इडिक्वल होता है नवह दुबई का या दूबई यहाँ पर आओगए ऐसी कोई दिक्कत नहीं होती आसानी से आपका अमेइडिकल हो बसे आप इतना समझ लिजे नॉर्मल सा चीज है कि अगर आपको बड़ी बीमारी कोई है कैंसर वगएरा ब्लड कैंसर हो गया या सीने में कोई प्रॉब्लम सोगी तभी आपको यहां पर डिपोर्ट किया जाता है अधर्वाइस आपको ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होती है आ पहले जब मैं गया था तो मैंने वो वीडियो डाला दिता ठीक आप चाहें तो देख सकते हैं नहीं तो मैं डिस्क्रेप्शन में वीडियो डाल दूंगा ठीक है आप लोग को समझ में आ गया होगा कि ऐसे कोई दिक्कत नहीं बड़ा इजी प्रोसेस है दुबई के मेडिक वीडियो को लाइक करो चैनल को सस्क्राइब परो मिलते हैं अगली वीडियो में दबते के लगे थांकू सो मच जैहिन गंदे मात